श्रीराम फर्टिलाइजर्स एंड केमिकल्स प्रस्तुत करते हैं ये लघु फिल्म आलू उन्नत खेती बेहतर लाभ। आलू भारतवर्ष की एक प्रमुख नकदी सब्जी वाली फसल है। इसका उत्पादन मुख्यतः पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, बिहार और मध्य प्रदेश में किया जाता है। इसका उत्पादन बढ़ाने की अपार संभावनाएँ हैं। बीज खेती की सफलता का सबसे पहला बुनियादी कदम है अच्छा बीज। अच्छा उत्पादन लेने के लिए हमेशा आलू के स्वस्थ व निरोग एक सार बड़े आकार के एवं सही अंकुरण वाले कंद ही प्रयोग करने चाहिए। आलू के बीज के रूप में तीन सेंटीमीटर से पाँच सेंटीमीटर मोटाई वाले आलू लेने चाहिए। यदि आलू का आकार बड़ा है तो उसे तेज धारदार वाले चाकू से दो टुकड़ों में काट लें। ध्यान रखें, प्रत्येक टुकड़े में कम से कम दो तीन आँखें अवश्य हों तथा उनका औसतन वजन 40 से 50 ग्राम होना चाहिए। आलू की किस्में। आलू की किस्म बुवाई का समय एवं उद्देश्य को ध्यान में रखकर चुन सकते हैं। जल्द तैयार होने वाली प्रजातियाँ कुफरी चंद्रमुखी 80 से 90 दिन, कुफरी बहार 90 से 100 दिन, कुफरी अलंकार 70 से 75 दिन, कुफरी ज्योति 70 से 80 दिन। मध्यम अवधि वाली किस्में कुफरी बादशाह 100 से 120 दिन, कुफरी चिप्सोना एक 80 से 90 दिन, ये चिप्स बनाने के लिए उपयुक्त हैं। कुफरी चिप्सोना दो 90 से पिचानवे दिन चिप्स बनाने के लिए उपयुक्त। बुआई का समय मैदानी क्षेत्रों में अगेती फसल के लिए 25 सितंबर से 10 अक्टूबर तथा मुख्य फसल के लिए 15 अक्टूबर से 30 अक्टूबर के मध्य बुआई करें। घाटियों में फरवरी के महीने में तथा ऊँची पहाड़ियों में मार्च अप्रैल में बुआई करनी चाहिए। बीज की मात्रा मात्रा बीज के आकार व बुआई की दूरी पर निर्भर करती है, जो इस प्रकार से है। ढाई से तीन सेंटीमीटर आकार के आलू का बीज चार क्विंटल प्रति एकड़, ढाई से चार सेंटीमीटर आकार के आलू का बीज आठ क्विंटल प्रति एकड़ तथा चार से पाँच सेंटीमीटर आकार के आलू का बीज दस क्विंटल प्रति एकड़। आलू की अगेती फसल के लिए कटे हुए टुकड़ों का प्रयोग न करें क्योंकि ये जल्द सड़ जाते हैं, जिस कारण जमाव सही नहीं मिल पाता। आलू की अच्छी पैदावार लेने के लिए केवल अच्छा बीज ही काफी नहीं है, अपितु किसान भाइयों को बीज उपचार, सही खाद प्रबंधन एवं पौध सुरक्षा पर विशेष ध्यान देना चाहिए।
बीज उपचार। आलू की फ़सल को बीमारी से मुक्त रखने के लिए बीज उपचार कर लेना चाहिए कि जैसे कहा जाता है कि बीमारी के इलाज से बेहतर है बचाव। बीज उपचार करने के लिए सबसे पहले ढाई ग्राम श्रीराम जिम तथा श्रीराम मैंकोजेब का प्रति लीटर पानी में घोल तैयार कर लें। इस घोल में आलू के बीज को तीन से पाँच मिनट तक डुबो कर रखें। फिर बीज को छायादार स्थान में सुखा लें। जीवाणु खाद का इस्तेमाल। सबसे पहले एक खाली बाल्टी लें, उसमें तीन लीटर पानी डाल लें। इसके उपरांत इस पानी में गुड़ को घोल लें। अब इस गुड़ वाले घोल में दो किलोग्राम पीएसबी कल्चर को घोल लें। नैपसेक स्प्रेयर का आधा भर लें। तैयार गुड़ वाले घोल से एक लीटर काला कल्चर घोल उसमें डालें और फिर इसको पूरा भरकर आलुओं के बीज पर एक दो बार स्प्रे कर इस तरह से आलू का कोई भी भाग शेष न बचे। उपचारित बीजों को छायादार स्थान पर सुखा लें। बुआई की विधि। आलू की बुआई दो तरीकों से की जा सकती है। पहली विधि फावड़ा विधि। इस विधि से पहले खेत में 60 सेंटीमीटर की दूरी पर लाइन खींच लें। इसके बाद इन लाइनों पर 20 से 25 सेंटीमीटर की दूरी पर आलू का बीज रखें और फावड़े की सहायता से बीज पर दोनों तरफ़ से मिट्टी चढ़ा दें। दूसरी विधि है पोटैटो प्लांटर द्वारा। प्लांटर दो प्रकार के होते हैं, ऑटोमेटिक और semi automatic planter. Semi automatic planter में आलू डालने के लिए आदमियों की आवश्यकता होती है, जबकि ऑटोमेटिक में आदमियों की आवश्यकता नहीं होती है, परंतु दोनों से ही समय की बचत ज़रूर होती है। खेत को अच्छी तरह तैयार करने के बाद प्लांटर को खेत के एक किनारे से चालू कर लें। प्लांटर चलने पर बीज गिरता जाता है और साथ ही साथ मेढ़ें भी बनती जाती हैं। खाद एवं उर्वरक इस्तेमाल। पौधों को तीन प्रमुख पोषक तत्व, नाइट्रोजन, फास्फोरस एवं पोटाश को पूरा करने के साथ साथ जिंक एवं अन्य पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। इनकी सही मात्रा का आकलन तो केवल भूमि परीक्षण के आधार पर किया जा सकता है, परंतु यहाँ पर इन तत्वों की मात्रा खेत की सामान्य उर्वरता के आधार पर बताई गई है। नाइट्रोजन का महत्व। नाइट्रोजन पौधों की वृद्धि के लिए प्रमुख पोषक तत्व है। नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए श्रीराम यूरिया का 125 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इस्तेमाल करें।
श्रीराम यूरिया की आधी बोरी बुआई के समय, एक बोरी पहली मिट्टी चढ़ाई के समय, आलू लगाने से 30-35 दिन बाद तथा एक शेष बोरी बुआई के 45 से 50 दिन बाद जब पानी लगा रहे हो तब प्रयोग करें। श्रीराम यूरिया की विशेषताएँ। श्रीराम यूरिया का इस्तेमाल किसान के हित में है, क्योंकि इसमें नमी और बायूरेट की मात्रा बहुत कम होती है। श्रीराम यूरिया में चूरा बहुत ही कम पाया जाता है तथा इसके दाने एक सार होते हैं। श्रीराम यूरिया में बायूरेट कम होने के कारण इसका टॉप ड्रेसिंग या पर्णीय छिड़काव में उपयोग उत्तम रहता है। फास्फोरस का महत्व। आलू की अच्छी पैदावार लेने के लिए अगला ज़रूरी पोषक तत्व है फास्फोरस। फास्फोरस पौधों के लिए ऊर्जा का महत्वपूर्ण स्रोत है। फास्फोरस की कमी को पूरा करने के लिए श्रीराम डीएपी पिछहत्तर किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से बुआई के समय प्रयोग करें। इसके सही प्रयोग से आलू के पौधों की जड़ों का विकास बेहतर होता है। पौधों में आलू की संख्या अधिक बनती है। आलू का विकास एक सार होता है, जिस कारण छोटे आलू कम बनते हैं। आलू की फ़सल समय से पकती है। श्रीराम डीएपी के दाने काले व बड़े आकार के होते हैं तथा इसका आयात भरोसेमंद स्रोत से किया जाता है। पोटाश का महत्व। आलू की बेहतर गुणवत्ता वाला उत्पाद लेने के लिए तीसरा आवश्यक पोषक तत्व है पोटाश। इसकी आवश्यकता को पूरा करने के लिए श्रीराम पोटाश पिछहत्तर किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आलू लगने के समय प्रयोग करें। इससे होने वाले लाभ इस प्रकार से हैं। आलू के पौधों में बीमारियाँ एवं कीड़ों का प्रकोप कम होता है, खासतौर पर अर्ली ब्लाइट व लेट ब्लाइट का प्रभाव कम रहता है। पौधों में विपरीत परिस्थितियों में जैसे पाला व सूखा आदि से जूझने के लिए सहनशीलता बढ़ जाती है। आलू का तना मज़बूत बनता है, जिस कारण पौधे गिरते नहीं हैं। पौधों में नाइट्रोजन एवं फास्फोरस की उपयोगिता बढ़ जाती है और आलू के कंदों में चमक आती है। जिंक का महत्व। जिंक की कमी को पूरा करने के लिए श्रीराम जिंक 10 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आखिरी जुताई के समय ज़मीन में मिला दें। जिंक से होने वाले लाभ इस प्रकार हैं। जिंक का प्रयोग करने से नाइट्रोजन, फास्फोरस व पोटाश आदि तत्वों की उपयोगिता बढ़ जाती है। जिंक आलू के पौधों में प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है। जिंक आलू के पौधों की बढ़वार व कंदों की संख्या को बढ़ाता है।
जिंक के प्रयोग से आलू के कंद अधिक स्वस्थ एवं चमकदार बनते हैं, जिसके कारण उपज का बहाव प्रायः अच्छा मिलता है। फसल समय से पकती है, फसल की पैदावार में वृद्धि होती है। श्रीराम सूर्या जी। भूमि की उपजाऊ शक्ति और फसल की पैदावार व गुणवत्ता बढ़ाने के लिए बुआई के समय श्रीराम सूर्या जी का प्रयोग करें। दानेदार श्रीराम सूर्या जी का प्रयोग पाँच किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से करें। श्रीराम सूर्या जी के इस्तेमाल करने से लाभ इस प्रकार हैं। श्रीराम सूर्या जी पौधों की जड़ों की वृद्धि में लाभकारी रहता है। फसलों को सर्दी, पाला, सूखा आदि स्थितियों से जूझने की शक्ति प्रदान करता है। आलू में कंद अधिक बनते हैं और विकास एक सार होता है। अधिक उत्पादन एवं उत्पाद की गुणवत्ता में सुधार करता है। श्रीराम शक्ति। श्रीराम शक्ति में पौधों की शुरुआती वृद्धि बढ़ाने के साथ पैदावार बढ़ाने वाले तत्व भी मौजूद होते हैं। इसमें 20 प्रतिशत नाइट्रोजन, 20 प्रतिशत फास्फोरस एवं 20 प्रतिशत पोटाश पूर्णतः घुलनशील अवस्था में पाए जाते हैं। साथ में ये पौधों पर अवशेष रहित प्रभाव रखता है। जब आलू की शुरुआती बढ़वार न हो या नाइट्रोजन की कमी के लक्षण दिखाई दें तो उस समय श्रीराम शक्ति का प्रयोग जरूर करें। सामान्यतः फसल में श्रीराम शक्ति का छिड़काव आलू लगने के 45 दिन उपरांत 10-15 ग्राम प्रति लीटर पानी में घोल बनाकर करें। श्रीराम साथी। इसके द्वारा पौधों को दो आवश्यक तत्व फास्फोरस बावन प्रतिशत एवं पोटाश चौंतीस प्रतिशत प्राप्त होते हैं। श्रीराम साथी का डेढ़ से दो किलोग्राम प्रति एकड़ 150 से 200 लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करें। इसका छिड़काव 55 से 60 दिन की अवस्था में ही करें। इसके प्रयोग करने से आलू के कंदों का आकार एकसार बनता है। आलू को बीमारी से लड़ने की शक्ति प्रदान करता है। आलू के कंदों में अधिक चमक आती है। आलू का उत्पादन अधिक व गुणवत्ता वाला मिलता है। श्रीराम शक्ति एवं श्रीराम साथी को किसी भी दवा के साथ मिलाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। बीज बोने एवं खाद देने के बाद महत्वपूर्ण कार्य है सही समय पर एवं सही मात्रा में सिंचाई करना। पानी प्रबंधन। आलू की पहली सिंचाई पूर्ण रूप से अंकुरण होने पर करें। इसके बाद 15 दिनों के अंतराल पर आवश्यकता अनुसार सिंचाई करते रहें।
कंद बढ़ने की अवस्थाओं में सिंचाई महत्वपूर्ण होती है। मिट्टी चढ़ाना। आलू को हरा होने से रोकने के लिए एवं अच्छे आकार के लिए बहुत ही आवश्यक होता है कि आलू में मिट्टी चढ़ाएँ। आलू में पहली मिट्टी करीब 35 से 40 दिन पर चढ़ाएँ। इस समय यूरिया की टॉप ड्रेसिंग की पहली मात्रा मिला दें। आलू की दूसरी मिट्टी चढ़ाई करीब 50 दिन पर करें। पौध संरक्षण। इतने कड़े परिश्रम करने के बाद भी किसानों के सपनों को टूटने एवं उत्पादन को चोट पहुँचाने वाले कीट एवं रोगों से फ़सल का बचाव करना ज़रूरी है। नुकसानदायक कारकों की श्रृंखला में सबसे पहले आते हैं खरपतवार। खरपतवार नियंत्रण। आलू में मुख्यतः उगने वाले खरपतवार जैसे बथुआ, सेंजी, जली पालक, गुल्ली डंडा आदि हैं। इनके कारण आलू की पैदावार में 70 से 80 प्रतिशत तक की कमी आ जाती है, क्योंकि ये खरपतवार आलू की खुराक को खा जाते हैं। साथ ही साथ ये सूरज की रोशनी के लिए भी पौधों से प्रतिस्पर्धा करते हैं। खरपतवार नियंत्रण के लिए आलू में 120 ग्राम श्रीराम मेट्री यानी मेट्रीब्यूजन का 100 लीटर पानी में घोल बनाकर 10-15 दिन की अवस्था में स्प्रे करें। इसके बाद भी यदि खरपतवार खेत में दिखाई देते हैं तो उस समय एक निराई ज़रूर करवा दें। आलू की फ़सल में खरपतवारों के बाद पैदावार में कमी लाते हैं बीमारियाँ एवं कीट। आलू की मुख्य बीमारियाँ, अर्ली ब्लाइट यानी अगेती झुलसा। ये बीमारी अल्टरनेरिया सोलोनाई नामक फफूंदी से पैदा होती है। ये फ़सल के कंद बनने से पहले ही लग सकती है। नीचे वाली पत्तियाँ सबसे पहले संक्रमित होती हैं, जहाँ से रोग बाद में ऊपर की ओर बढ़ता है। पत्तियों पर जहाँ जहाँ छोटे छोटे हल्के रंग के धब्बे उभरते हैं, जो बाद में भूरे रंग के हो जाते हैं और मृत उत्तकों पर उभरे हुए घेरे बनाते हैं, फलस्वरूप नीचे की पत्तियाँ सूख कर गिरने लगती हैं। उपचार। इस बीमारी से फ़सल को बचाने के लिए आलू लगाने से 35 से 40 दिन बाद पहला छिड़काव श्रीराम मैंकोजेब का 3 ग्राम प्रति लीटर पानी में घोल बनाकर करें। 10-15 दिन के अंतराल पर ऐसे तीन चार छिड़काव करने पर फ़सल को रोग से बचाया जा सकता है। जब खेत में रोग लग चुका हो, उस समय श्रीराम डबल एम दो ग्राम प्रति लीटर पानी घोल बनाकर छिड़काव करें। लेट ब्लाइट यानी पछेती झुलसा। ये बीमारी फाइटोपथेरा इन्फेस्टेंस नामक फफूंदी के कारण होती है। इस रोग में पत्तियों की नसों, तनों और डंठलों पर छोटे भूरे रंग के धब्बे उभरते हैं, जो बाद में काले पड़ जाते हैं तथा पौधों का पूरा भाग सड़ गल जाता है। रोकथाम देरी से होने पर आलू के कंद भूरे बैंगनी रंग में बदलकर गलने लगते हैं।
इसका उपचार अगेती झुलसा में बताई दवाई के अनुसार ही इसका भी उपचार किया जाता है। खरपतवार और बीमारी के बाद आलू की फ़सल को हानि पहुंचाते हैं कीट। ये कीट हैं माहू यानी एफिड। ये कीट हरे या काले रंग के होते हैं। वयस्क अवस्था में दो प्रकार के होते हैं, पंखदार और पंखविहीन। इसके प्रौढ़ तथा एवरेस दोनों ही पत्तियों तथा टहनियों का रस चूसकर फ़सल को नुकसान पहुंचाते हैं। जब प्रकोप अधिक होता है तो पत्तियाँ नीचे की ओर मुड़ जाती हैं और पीली पड़कर सूख जाती हैं। अलावा इस कीट की पंखदार जाति आलू का विषाणु रोग फैलाने में मदद करती हैं। रोकथाम। कीट के नियंत्रण के लिए एक मिलीलीटर श्रीराम गोल्ड या तीन मिलीलीटर श्रीराम मोनो को प्रति लीटर पानी में घोल बनाकर स्प्रे करें। कुतरा, यानी कटवर्म। कुतरा कीट की शुंडियाँ आलू में पौधों की शाखाओं तथा उगते हुए आलुओं को काट देती हैं। बाद की अवस्था में इसकी शुंडी आलू में छेद कर देती है, जिससे फ़सल का बाज़ार भाव कम हो जाता है। इसकी शुंडियाँ दिन में ढेलों के नीचे छिपी रहती हैं और रात में फ़सल को नुकसान पहुंचाती हैं। रोकथाम के लिए श्रीराम फॉरेट 6 किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से बुआई से पहले खेत में मिला दें। पोटैटो ट्यूबर मॉथ। ये कीट आलू की पत्तियों को खाते हैं। जब इसका प्रकोप अधिक होता है तो उस समय आलू के पौधों पर से ये कीट सारी पत्तियाँ खा जाते हैं। रोकथाम। कीट के नियंत्रण हेतु श्रीराम अटैक 40 ग्राम प्रति एकड़ 100 से 125 लीटर पानी में घोल बनाकर स्प्रे करें। खुदाई। जब आलू के पौधों की पत्तियाँ सूखने लगें तो आलू की खुदाई से लगभग दो सप्ताह पूर्व पौधों की शाखाओं को ज़मीन से काट देना चाहिए। ऐसा करने से आलुओं का छिलका सख्त हो जाता है और आलू की खुदाई के समय छिलका उतरने की आशंका नहीं रहती। खुदाई फावड़े, खुरपी या पोटैटो डिगर की सहायता से की जा सकती है। खुदाई करने के तुरंत बाद आलू की ढेरी एक छायादार स्थान में लगा दें। विपणन हेतु तैयारी। खुदाई के बाद आलू को तीन से चार दिन तक ढेर बनाकर छाया में रखें। ऐसा करने से कंधों पर लगी मिट्टी साफ़ हो जाती है और साथ ही छिलका सख्त हो जाता है। बाज़ार में ले जाने से पहले ग्रेडिंग अवश्य करें, अर्थात आलू के ढेर से छोटे, मध्यम एवं बड़े आकार के आलुओं को अलग अलग करके उन्हें अलग जूट के बैगों में भर लें। परिवहन हवादार वाहनों में होना चाहिए। चूँकि खुदाई के समय आलू भाव अच्छा नहीं मिलता, इस कारण आलू के भंडारण की व्यवस्था करनी आवश्यक है और जब बाज़ार भाव अच्छा हो तभी बिक्री करनी चाहिए।